हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है कि फर्स्ट टर्मिनल का एग्ज़ाम शुरू हो चुका है और हमारे पास साइंस का क्वेश्चन पेपर है और यही क्वेश्चन पेपर आपके परीक्षा में भी रहेगा और इस क्वेश्चन पेपर का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर मुझे ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। अगर एक बार आप लोग ग्रुप में जुड़ जाइएगा तो ग्रुप में और विज्ञान का क्वेश्चन हम वहाँ पे डाल देंगे, जिससे अगर आप लोग पढ़ लीजिएगा तो विज्ञान का एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा परीक्षा में, ये हमारा गारंटी है। तो आप लोग ग्रुप में ज़रूर जुड़िएगा। और इस क्वेश्चन का पीडीएफ हम बिल्कुल फ्री में हम आपको देंगे और इसका पीडीएफ आपको कहाँ से डाउनलोड करना है वीडियो के लास्ट में बताएंगे, तो वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है, तो डायोप्टर होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा और डायोप्टर को डी से सूचित करते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी। यहाँ पे आपको बताना है कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी। तो जो फोकस दूरी होती है ये वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, तो 40 सेंटीमीटर का आधा कितना होगा, तो 20 सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि क्रांति कोण के लिए अपवर्तन कोण का मान कितना होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि क्रांति कोण के लिए अपवर्तन कोण का मान कितना होगा, तो 90 डिग्री होगा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि समतल दर्पण के द्वारा बने वस्तुओं का प्रतिबिंब कैसा होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि समतल दर्पण के द्वारा बने वस्तुओं का प्रतिबिंब कैसा होता है, तो काल्पनिक होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो काल्पनिक प्रतिबिंब होता है ये सीधा होता है और जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है ये उल्टा होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि माइनस चार डायोप्टर क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी होगी। यहाँ पे आपको बताना है कि माइनस चार डायोप्टर क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी, तो 25 सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि अवतल लेंस का आवर्धन एम बराबर होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि अवतल लेंस का आवर्धन एम किसके बराबर होता है, तो भी बट्टा यू के बराबर होता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि आवर्धन का एसआई मात्रक क्या होता है, तो आवर्धन का एसआई मात्रक नहीं होता है, ये मात्रक विहीन होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस उपकरण से संभव होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस उपकरण से संभव होता है, तो प्रिज्म से संभव होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं, तो प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं, तो दो नियम होते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि गोलीय दर्पण में फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध है। यहाँ पे आपको बताना है कि गोलीय दर्पण में फोकसांतर और वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध होता है, तो एफ बराबर आर बाई टू होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि मानव नेत्र के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। यहाँ पे आपको बताना है कि मानव नेत्र के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, तो दृष्टि पटल या रेटिना पर बनता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि मोटर गाड़ियों में चालक के सामने लगे दर्पण होते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि मोटर गाड़ियों में चालक के सामने कौन सा दर्पण रहता है, तो उत्तल दर्पण रहता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि किस लेंस को अपसारी लेंस भी कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि किस लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं, तो अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि दो मीटर फोकसांतर वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी। यहाँ पे आपको बताना है कि दो मीटर फोकसांतर वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी, तो प्लस जीरो पॉइंट फाइव डायोप्टर होगी। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो शुरू में नंबर दिए हैं, वहाँ से आप लोग जुड़ जाइएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से उष्मा का सुचालक कौन है। इसमें से आपको बताना है कि उष्मा का सुचालक कौन सा होता है, तो एजी यानी चांदी होता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर।
पंद्रह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से उष्मा का कुचालक कौन है। इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन उष्मा का कुचालक है। तो जो पीबी होता है यानी जो लेड होता है ये उष्मा का कुचालक होता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि लाफिंग गैस का सूत्र क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि लाफिंग गैस का सूत्र क्या होता है, तो एन टू ओ होता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है, तो सात होता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो शुद्ध जल होता है ये उदासीन होता है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि अम्ल का पीएच मान कितना होता है, तो जीरो से लेके सात के बीच में होता है। और क्षार का पीएच मान कितना होता है, तो सात से लेके चौदह के बीच में होता है। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है, तो श्वेत होता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का जमना जमने का कारण है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का जमने का क्या कारण है, तो जलासन है, जब उसमें जल मिलाते हैं तो वो जमने लगता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है। इसमें से आपको बताना है कि कौन विजातीय यौगिक है। तो जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है ये विजातीय यौगिक होता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण को कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण को क्या कहते हैं, तो साबुन कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि ताजे दूध का पीएच मान होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि ताजे दूध का पीएच मान कितना होता है, तो छः होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि जल में घुलनशील क्षारक कहलाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जल में घुलनशील क्षारक क्या कहलाते हैं, तो क्षार कहलाते हैं। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि प्रतिक्रिया H two plus C L two ये आपस में अभिक्रिया करके टू सी एल यहाँ पे टू एच सी एल बना रहे हैं। तो बोल रहा है कि ये क्या कौन सा यहाँ पे अभिक्रिया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दो पदार्थ मिलकर एक नए पदार्थ का निर्माण कर रहे हैं। तो ये कौन सा यहाँ पे अभिक्रिया हुआ, तो ये संयोजन अभिक्रिया हुआ। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर।
पच्चीस नंबर प्रश्न है कि सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन है? इसमें से आपको बताना है कि सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है, तो मैग्नीशियम है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो NaCl होता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि श्वसन की क्रिया में खाद्य पदार्थ का क्या होता है? तो श्वसन की क्रिया में खाद्य पदार्थ का विघटन होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि पौधों में गैसों का आदान प्रदान के लिए रहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए क्या रहते हैं, तो रंध्र रहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और रंध्र कहाँ पे पाए जाते हैं, तो पेड़ पौधों की पत्तियों में पाए जाते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि मछलियाँ किस अंग के द्वारा श्वसन करती हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि मछलियाँ किस अंग के द्वारा श्वसन करती हैं, तो गिल्स यानी गलफड़े के द्वारा करती हैं। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि इंसुलिन की कमी से सामान्यतः कौन सा रोग होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो मधुमेह रोग होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो घेंघा रोग होता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है, तो पत्ता में होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि इनमें से किसके द्वारा अमीबा भोजन को अंतर्ग्रहण करता है। इसमें से आपको बताना है कि अमीबा किसके द्वारा अपना भोजन अंतर्ग्रहण करता है, तो कुटपात के द्वारा करता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि तंत्रिका कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि तंत्रिका कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं, तो तीन प्रकार की होती हैं। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर।
पैंतीस नंबर प्रश्न है कि फूल का नर प्रजनन अंग है। यहाँ पे आपको बताना है कि फूल का नर प्रजनन अंग क्या होता है, तो पुंकेसर होता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि क्लोरोफिल वर्णक का रंग है। यहाँ पे आपको बताना है कि क्लोरोफिल वर्णक का रंग कैसा होता है, तो हरा होता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि पेड़ पौधों की पत्तियाँ हरा किसके कारण से होती हैं, तो क्लोरोफिल के कारण से होती हैं। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा किसकी प्राप्ति होती है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा किसकी प्राप्ति होती है, तो ग्लूकोज की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि वाष्पोत्सर्जन कैसी क्रिया है। यहाँ पे आपको बताना है कि वाष्पोत्सर्जन कैसी क्रिया है, तो ये भौतिक क्रिया है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, तो चार कोष्ठ होते हैं। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि मानव में डायलिसिस थैली है। यहाँ पे आपको बताना है कि मानव में कौन डायलिसिस थैली होता है, तो नेफ्रॉन होता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि किस दर्पण में वास्तविक और आभासी दोनों प्रतिबिंब बनते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि किस दर्पण में वास्तविक और आभासी दोनों प्रतिबिंब बनते हैं, तो अवतल दर्पण में बनते हैं। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है कि दाढ़ी बनाने में किस दर्पण का उपयोग होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि दाढ़ी बनाने में किस दर्पण का प्रयोग होता है, तो दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि लेंस में कितने मुख्य फोकस होते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि लेंस में कितने मुख्य फोकस होते हैं, तो लेंस में मुख्यतः दो फोकस होते हैं। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा रहता है। यहाँ पे आपको बताना है कि एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है, तो पांच सतहों से घिरा होता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला का जलता है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला का जलता है, तो जो कोयला होता है ये बिना ज्वाला का जलता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि खाना बनाने में प्रयुक्त द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख अवयव कौन सा होता है? तो ब्यूटेन गैस होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन लवण है? इसमें से आपको बताना है कि कौन लवण है। तो NaCl लवण है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि पौधों में श्वसन किस भाग में होता है? यहाँ पे आपको बताना है कि पौधों में श्वसन किस भाग में होता है, तो पत्तियों के द्वारा होता है, इसे आपको याद रखना है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन पेपर के 48 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं, तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब हम यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्न फिजिक्स से है। यहाँ पे पहला नंबर प्रश्न है कि उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं, क्यों कहते हैं ये आपको बताना है। और इसमें से आपको देखिए छः तक प्रश्न दिया रहेगा, जिसमें से आपको चार बनाना है और प्रत्येक प्रश्न कितना नंबर का रहेगा तो दो नंबर का रहेगा। इस छः में से बस आपको चार बना देना है। प्रिज्म से होकर प्रकाश के अपवर्तन का नामांकित यहाँ पे किरण आरेख खींचिए। और तीसरा प्रश्न है कि हीरे का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो है, इस कथन का अभिप्राय क्या है। उसके बाद देखिए वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब में क्या अंतर है। उसके बाद पांचवा प्रश्न है कि पेरिस्कोप क्या है, इसके क्या उपयोग है। और छः नंबर प्रश्न है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, उदाहरण दे। अब यहाँ पे देखिए ये है केमिस्ट्री से, यहाँ पे देखिए सात से लेके बारह तक क्वेश्चन है। इसमें से भी आपको चार प्रश्नों का उत्तर देना है कि सोडियम को किरोसिन तेल में डुबा के क्यों रखा जाता है। और अगला क्वेश्चन है कि संयोजन अभिक्रिया क्या है, एक उदाहरण दीजिए। और नौ नंबर प्रश्न है कि क्षारकों के सामान्य गुण लिखें। और दस नंबर प्रश्न है कि अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि पीतल एवं तांबे के बर्तन में दही एवं खट्टे पदार्थ क्यों नहीं रखना चाहिए। और बारह नंबर प्रश्न है कि ऊष्माशोषी अभिक्रिया के दो उदाहरण सहित परिभाषित करें। तो ये हो गया आपका केमिस्ट्री का। उसके बाद बायोलॉजी का देखिए तेरह से लेकर अठारह तक दिया रहेगा और इसमें से भी आपको मात्र चार प्रश्न बनाना है और प्रत्येक प्रश्न यहाँ पे दो नंबर का रहेगा कि सूर्य की प्रकाश किस प्रकार पोषण करने के लिए आवश्यक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए यहाँ पे मूत्र बनने की मात्रा किस पर नियत किस प्रकार नियंत्रित की जाती है। और अगला क्वेश्चन देखिए श्वसन में माइटोकॉन्ड्रिया की क्या भूमिका है। उसके बाद श्वसन एवं दहन में अंतर स्पष्ट करें। हार्मोन किसे कहते हैं, चार हार्मोन के नाम लिखें। और अंतिम प्रश्न है यहाँ पे आयोडीन युक्त नमक का उपयोग क्यों, सलाह क्यों दी जाती है। तो ये हो गया हमारा अति लघु उत्तरीय प्रश्न। उसके बाद अब हम यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। यहाँ पे देखिए 19 से लेके 21 तक दिया रहेगा और यहाँ पे देखिए इसका उत्तर कितने शब्दों में देना है, तो यहाँ पे सौ शब्दों में देना है। और जो लघु उत्तरीय प्रश्न होता है तो इसको बीस से लेके तीस शब्दों में दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न है कि आवर्धन किसे कहते हैं, अवतल दर्पण में इसका व्यंजन ज्ञात करें। अगर ये नहीं आता है तो आपको यहाँ पे अथवा में दिया रहेगा, इसको बनाइए नहीं तो इसको बनाइए कि उत्तल दर्पण में सिद्ध करें कि एफ बराबर आर बाई टू, दोनों में से किसी एक को लिख दीजिएगा तो यहाँ पे छः नंबर मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए केमिस्ट्री से है कि व्यंजक चूर्ण क्या है, इसका रासायनिक नाम एवं सूत्र एवं उपयोग लिखें। अगर ये नहीं आता है तो ये आपको लिखना पड़ेगा कि संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, रासायनिक समीकरणों को संतुलित क्यों क्यों आवश्यक है, ये आपको लिखना पड़ेगा। और 21 नंबर प्रश्न है कि प्रयोग द्वारा सिद्ध करें कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है। अगर ये नहीं आता है तो मनुष्य के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का यहाँ पे वर्णन आपको करना है। तो ये रहा क्वेश्चन पेपर। अगर आप लोग ग्रुप में जुड़ जाइएगा तो और हम क्वेश्चन आपको भेज देंगे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव, जिसे आप लोग पढ़ के काफ़ी अच्छा यहाँ पे अपना तैयारी कर सकते हैं और आपका जो परीक्षा में है एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर जुड़िए, हमारा नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पर आपको बोलना है कि सर मुझे ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनकी भी तैयारी हो सके। Thank you for watching. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.